Good evening! आपका अपना Home Science Move में हम Home Science के कुछ आपजेक्टिव क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो आपके TGT के लिए बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है। आपका अपना Home Science Move में कुछ आपजेक्टिव क्वेश्चन क्या है? फर्ष्ट कोशन जैसे जैसे आय में बढ़ुत्री होती है भोजन पर खज की गई आय का अंपात घड़ता है हालंकि भोजन पर खज की गई वास्त्री किरासी बढ़ जाती है यह नियम आम तवर पर किस नाम से जाना जाता है आपके पास चार आपसन पहला यह नियम मेंडल का नियम भी रोजगास नच्छर कानूम सी एंजल का नियम और डी उपल्होकता का नियम तो आपका अंसर होना चाहिए एंजल का नियम आप एक copy बनाएए उस copy पर question को note करें और answer लिखें objective के चारो आपसंद न लिखें केवल answer लिखें के आपको exam में केवल question पढ़ें और answer लिखें question number second निनलखीत में कौन सा budget का प्रकार नहीं है हम चार आपसंद बुल रहें उसमें से आपको बताना है कि कौन सा budget का प्रकार नहीं है पहला वास्तवीक budget दुसरा आदर्स budget तीसरा आसंतुलित budget और चवथा आउसत budget आपने मेरे question को सुना आपसंद को भी सुना तो आपका answer होना चाहिए आसंतुलित budget क्योंकि आसंतुलित budget कोई आपके budget का टाइप नहीं है तीसरा question मानसीक आय का संबंद मुख्य रूप से होता है मुद्रा से, संतोष से, काले धन से या उपरुक्त सभी से आप सोच कर जवाब दीजिए मानसीक आय का संबंद किस से होता है तो आपका answer होना चाहिए संतोष से कौन सा चेक केवल बैंक खाते में जमा होता है पहला रेखांकित चेक, आदेश चेक, तीसरा विक्रित चेक, और चवथा वाहत चेक कौन सा चेक केवल बैंक खाते में जमा होता है रेखांकित चेक अगला कोशन मासिक वेतन किस आय के अंतरगत आता है आपके महिनी का वेतन जो आप आते हैं वो किस आय के अंतरगत आता है और प्रत्यच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च कितनी है तीन है या चार है या पांच है या चे है कितनी है पांच है बहुत अच्छा आपका अपना होम साइन्स मव में हम के वर अब्जेक्टिव कोश्चन को लेकर इजबारा हैं हम चार हैं कि आप अब्जेक्टिव कोश्चन को भी ध्यान दें कुछ कोश्चन अभी से साल करें अगला है पहले इस्पेस है आपको इसमें फिल करना है एक मुल्यमान साथन है जिसका उपयोग आय एम ब्यायके आबंटन के हेतू किया जाता है किसका किया जाता है स्रम का बजट का जंगर्णा का या समसाधन का किसका बजट का वेरी गूड बहुत ही अच्छ है अगला निम्लिकित में कौन सी विती है? विती मतलब धन समद्ध। संस्था नहीं है। बैंक, यलाइसी, उधार देने वाला या सहकारी स्रमिती। उधार देने वाला। अगला और लाश्ट कोश्ण, इनमें से अनिवार बचत स्रेडी में क्या आता है? बैंक में जमा बचत, भीमा पालसी, लोक भविस्य निधी योजना, क्रमचारी भविस्य निधी योजना। क्या आएगा? लोक भविस्य निधी योजना। आपका अपना होम साइन्स मों में आज हमारे कुछ कोशन थे, अबजेक्टिव, जो आपके एक्जाम में यह कोशन आये, चाये वो जहारखन में आया हो, या TGT राजस्थान में आया हो, या GIC का कोशन हो, इसी से रिलेटेट ये कोशन थे, ओके? तो आपका अपना होम कोश्टन के साथ